Hello everyone, welcome to Smartiee zone. आज के इस वीडियो में मैं बात करने वाली हूँ Delhi District Court 2021 की जो वैकेंसी निकाली गई है, जिसमें कि सफाई कर्मचारी प्यून की वैकेंसी निकाली गई। इसके अलावा और भी पोस्ट यहाँ पे दी गई। उसमें आपका सिलेबस क्या रहेगा कंप्लीट और इसमें एग्जाम पैटर्न आपका क्या रहेगा, एलिजिबिलिटी क्या रखी गई है, Age Limit, Salary और साथ ही में मैं आपको यहाँ पे इसका Selection Process भी बताने वाली हूँ। तो वीडियो को पूरा देखिएगा। इसमें ऑल इंडिया से कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे टोटल वैकेंसी जो है वो 400 प्लस निकाली गई है। तो चलिए आज की ये वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले जो लोग भी चैनल पर पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट कर लीजिएगा। तो सबसे पहले अगर मैं यहाँ पे Selection Process की बात करूँ तो यहाँ पे जो आपका सिलेक्शन होगा वो पोस्ट वाइज यहाँ पे आपको बताया गया है। जैसे कि आप देख सकते हो पोस्ट कोड ए फाइव का और ए सिक्स का यहाँ पे जो Selection Process है वो एग्ज़ाम के द्वारा किया जाएगा और उसका जो यहाँ पे एग्ज़ाम होगा वो बताया गया है कौन कौन से पोस्ट आते हैं इसमें। पोस्ट कोड ए फाइव और ए सिक्स में तो प्यून, ऑर्डिनरी और डाक प्यून, चौकीदार एंड यहाँ पे स्वीपर, सफाई कर्मचारी के लिए जो आपका Selection Process रहेगा वो एग्ज़ाम के थ्रू होगा। और यहाँ पे जो पोस्ट है प्रोसेस सर्विस के लिए जो कि पोस्ट कोड ए फोर के लिए है, यहाँ पे भी आपका जो है वो एग्ज़ाम होने वाला है। एग्ज़ाम के बाद यहाँ पे आपका इंटरव्यू होगा, उसके बाद ही आपका यहाँ पे सिलेक्शन होगा। तो जो आपका यहाँ पे एग्ज़ाम होगा उसमें इसमें आपके चार पार्ट होंगे आपके एग्ज़ाम में, जिसमें कि हिंदी, इंग्लिश, जनरल नॉलेज और जिसमें कि करंट अफेयर्स भी आते हैं जनरल नॉलेज में ही, और यहाँ पे अर्थमेटिक, ये सारे सब्जेक्ट के क्वेश्चन यहाँ पे रहेंगे। और आपका जो क्वेश्चन पेपर रहेगा वो हिंदी और इंग्लिश दोनों ही लैंग्वेज में रहेगा, यहाँ पे आपको बताया गया। उसके बाद यहाँ पे आपको बताया गया है कि जो आपके क्वेश्चन होंगे वो ऑब्जेक्टिव टाइप के होंगे, एमसीक्यूज टाइप के होंगे। उसके बाद यहाँ पे जो आपका ड्राइविंग टेस्ट भी होगा जो कि क्वालिफाइंग नेचर का रहेगा आपका। उसके बाद यहाँ पे आपको ये भी बताया गया है कि जो आपका यहाँ पे एग्ज़ाम होगा वो ओ एम आर बेस्ड होने वाला है। तो उसके बारे में आगे चल के मैं आपको बताऊंगी कि यहाँ पे आपको बताया गया है। तो यहाँ उसके बाद यहाँ पे अगर डिटेल में बात करें ऑब्जेक्टिव टाइप का जो आपका एग्ज़ाम होगा, जो आपका यहाँ पे ड्राइविंग टेस्ट होगा और इंटरव्यू होगा उसके बारे में, तो यहाँ पे आप देख सकते हो टीयर वन, टीयर टू और टीयर थ्री होगा। तीन फेज में यहाँ पे आपका Selection Process रखा गया है। तो post code A to five के लिए यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हो कौन कौन सी पोस्ट आती है। प्यून, ऑर्डलरी, डार्क प्यून, चौकीदार, स्वीपर, सफाई कर्मचारी की पोस्ट आती है ए टू फाइव में। तो यहाँ पे जो इनकी एमसीक्यू टाइप की जो टेस्ट होंगे वो हंड्रेड मार्क्स के होंगे। पचास नंबर लाना आप लोगों का अनिवार्य है अनरिजर्व में अगर आप आते हो तो। अगर आप रिजर्व में आते हो S C, S T, O B C या फिर E W S, P W D या फिर एक्स सर्विसमैन हो तो फोर्टी फाइव मार्क्स आपको यहाँ पे लाने पड़ेंगे। उसके बाद बात करते हैं टीयर टू के लिए, और टीयर वन में आप देख सकते हो प्रोसेस सर्वर के लिए जो कि ए सिक्स की पोस्ट है, इसमें भी सेम ही आपका रहेगा, इतने ही मार्क्स आपको लाने पड़ेंगे एम टेस्ट में। उसके बाद बात करें टीयर टू के लिए तो टीयर टू जो है वो सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे पोस्ट कोड ए सिक्स के लिए होगा। यहाँ पे आप देख सकते हो जो कि क्वालिफाइंग नेचर का होगा। पोस्ट कोड ए फाइव के लिए यहाँ पे टीयर टू नहीं होगा, यहाँ पर डायरेक्टली इनका एमसीक्यू टाइप का टेस्ट होगा। उसके बाद इंटरव्यू होगा पोस्ट कोड ए टू फाइव के लिए और ए टू सिक्स के लिए यहाँ पे जो है वो ड्राइविंग टेस्ट होगा जो कि क्वालिफाइंग नेचर का रहेगा। यहाँ पे उसके बाद आपका टीयर थ्री आएगा जो कि इंटरव्यू होगा। तो इंटरव्यू में जो यहाँ पे पोस्ट ए टू फाइव है और ए टू सिक्स है, इसमें आपको जो मार्क्स लाने हैं वो पंद्रह में से आपको पाँच नंबर लाने हैं अगर आप अनरिजर्व कैटेगरी के कैंडिडेट हो। अगर आप रिजर्व कैटेगरी के कैंडिडेट हो तो आपको यहाँ पे चार नंबर लाने हैं क्वालिफाई करने के लिए। और यहाँ पे जो आपकी फाइनल मेरिट लिस्ट बनेगी जो पोस्ट ए टू फाइव के लिए रहेगी और ए टू सिक्स के लिए, वो यहाँ पे आपके टीयर वन और टीयर थ्री के बेसिस पे बनेगी। टीयर टू जो है वो सिर्फ और सिर्फ क्वालिफाइंग नेचर का आपका रहेगा। हो गया यहाँ पे तीन फेज में आपका Selection Process है। टीयर वन में आपका यहाँ पे एमसीक्यू टाइप का क्वेश्चन रहेगा जो कि ओएमआर बेस्ड रहेगा। नीचे यहाँ पे आपको बताया गया है। यहाँ पे अगर इस पॉइंट को आप देखो तो यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे आपको बताया गया है कि ओएमआर सीट आपका रहेगा जिसमें कि आपको एग्जाम देना है। ब्लू और या फिर ब्लैक पेन से आपको यहाँ पे पॉइंट करना होगा। यहाँ पे जो आपका एग्जाम होगा उसमें वन मार्क्स के क्वेश्चन रहेंगे। यहाँ पे निगेटिव मार्किंग भी रखा गया है, ज़ीरो पॉइंट टू फाइव का यहाँ पे निगेटिव मार्किंग रहेगा और एक क्वेश्चन सही करने पे आपको एक नंबर दिया जाएगा। अगर आप कोई भी क्वेश्चन का आंसर गलत करते हो तो ज़ीरो पॉइंट टू फाइव का यहाँ पे मार्क्स आपका डिडक्ट किया जाएगा, यानी कि काटा जाएगा। और जो आपका एग्जाम होगा वो ओ एम आर बेस्ड होने वाला है। बात करें यहाँ पे कौन-कौन से सब्जेक्ट रहेंगे तो कितने मार्क्स के रहेंगे, तो यहाँ पे आप देख सकते हो पोस्ट कोड ए फाइव तक का यहाँ पे आपको बताया गया, जैसे कि प्यून, ऑर्डरली डार्क प्यून, चौकीदार एंड स्वीपर, सफाई कर्मचारी के लिए यहाँ पे जो आपका एग्जाम पैटर्न है वो देख सकते हो आप। यहाँ पे आपको बताया गया है पार्ट वन और पार्ट टू रहेगा। पार्ट वन में आपके इंग्लिश रहेंगे ट्वेंटी फाइव यानी कि पच्चीस क्वेश्चन रहेंगे पच्चीस नंबर के लिए। पार्ट टू में आपका हिंदी रहेगा, हिंदी सब्जेक्ट जिसमें कि पच्चीस क्वेश्चन रहेंगे पच्चीस नंबर के लिए। उसके बाद यहाँ पे आपका जनरल नॉलेज रहेगा जिसमें कि करंट अफेयर्स भी पूछे जाएंगे। पार्ट थ्री में यहाँ पे आप देख सकते हो जनरल नॉलेज आपसे पूछा जाएगा जिसमें कि करंट अफेयर्स भी रहेगा, साथ में पच्चीस क्वेश्चन रहेंगे पच्चीस नंबर के लिए। यहाँ पे पार्ट फोर में अर्थमेटिक रहेगा, पच्चीस क्वेश्चन रहेंगे पच्चीस नंबर के लिए। एक सौ बीस मिनट का यहाँ पे आपको टाइम दिया जाएगा और यहाँ पे पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट को एक सौ साठ मिनट का टाइम दिया जाएगा, ये आपको यहाँ पे बताया गया है। उसके बाद जब आप नीचे आते हो तो यहाँ पे टीयर टू में आपका इंटरव्यू होगा। इंटरव्यू के बारे में यहाँ पे आपको बताया गया है। तो ये यहाँ पे पोस्ट कोड एट टू फाइव के लिए है। पोस्ट कोड एट टू फाइव में यहाँ पे इंटरव्यू होने वाला है। और जो यहाँ पे आपका ड्राइविंग टेस्ट था वो सिर्फ और सिर्फ प्रोसेस सर्विस पोस्ट के लिए था। यहाँ पे कोई भी आपका ड्राइविंग टेस्ट नहीं होगा, सिर्फ यहाँ पे आपका रिटन एग्जाम होगा और उसके बाद आपका यहाँ पे इंटरव्यू होगा। तो जो आपका इंटरव्यू होगा उसमें जनरल कैटेगरी के लिए फिफ्टी मार्क्स लाने, फिफ्टी परसेंट मार्क्स या फिर फिफ्टी आप बोल सकते हो, फिफ्टी मार्क्स यहाँ पे आपको लाने जरूरी है, तब यहाँ पे आप क्वालिफाई करोगे इंटरव्यू। और जो अनरिजर्व कैटेगरी के हैं यानी कि जो रिजर्व कैटेगरी के हैं, सॉरी, जैसे कि एस सी एस टी हो गए, तो इनको यहाँ पे 45 परसेंट मार्क्स लाने हैं, यानी कि 40 45 मार्क्स लाने हैं आपके इंटरव्यू में। तो यहाँ पे जो फाइनल मेरिट लिस्ट बनेगी वो आपका यहाँ पे होगा, जो आपका एमसीक्यू टाइप टेस्ट होगा और जो आपका इंटरव्यू होगा उसी के बेसिस पे यहाँ पे आपका सिलेक्शन किया जाएगा। तो जैसा कि मैंने आपको इंटरव्यू के बारे में पहले ही बता दिया कितने कितने मार्क्स आपको लाने हैं, 15 मार्क्स के यहाँ पे आपके इंटरव्यू होंगे। और यहाँ पे जो आपकी फाइनल मेरिट लिस्ट बनेगी वो आपके जो आपका टेस्ट होगा एमसीक्यू टाइप और जो आपका इंटरव्यू होगा उसके बेसिस पे किया जाएगा। उसके बाद यहाँ पे प्रोसेस सर्वर के लिए यहाँ पे बात करें, अगर प्रोसेस सर्वर की जो पोस्ट है उसमें पोस्ट कोड आपको बताया गया है ए सिक्स, तो जो यहाँ पे ए सिक्स की पोस्ट है उसमें आपका ऑब्जेक्टिव टाइप का क्वेश्चन भी रहेगा, साथ ही यहाँ पे ड्राइविंग टेस्ट भी होगा और यहाँ पे इंटरव्यू भी होगा। तो यहाँ पे तीन टीयर आपके रहेंगे जो कि आपका ए सिक्स पोस्ट कोड के लिए है। तो यहाँ पे जो प्रोसेस सर्वर की वैकेंसी है इसमें आप देख सकते हो, इसमें यहाँ पे आपके जो है वो ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन रहेंगे। यहाँ पे चार पार्ट रहेगा। पार्ट एक में आपका इंग्लिश रहेगा जिसमें कि 25 क्वेश्चन रहेंगे 25 नंबर के लिए। पार्ट टू में यहाँ पे हिंदी रहेगा, हिंदी में 25 क्वेश्चन पूछे जाएंगे 25 नंबर के लिए। पार्ट थ्री में जनरल नॉलेज रहेगा जिसमें कि करंट अफेयर्स भी पूछे जाएंगे। करंट अफेयर्स और जनरल नॉलेज को मिला करके 25 क्वेश्चन रहेंगे 25 नंबर के लिए। और पार्ट फोर में यहाँ पे आपके अर्थमेटिक रहेंगे, 25 क्वेश्चन रहेगा 25 नंबर के लिए। टोटल टाइम ड्यूरेशन यहाँ पे 120 मिनट का आपका रहेगा और पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट के लिए यहाँ पे 160 मिनट टाइम ड्यूरेशन रखा गया है। टोटल जो नंबर ऑफ क्वेश्चन रहेंगे वो 100 नंबर का रहेगा और 100 नंबर यहाँ पे मैक्सिमम मार्क्स आपका रखा गया है। यहाँ पे आप अगर एक क्वेश्चन सही करते हो तो एक नंबर आपको मिलेगा और अगर आप एक भी क्वेश्चन गलत करते हो तो आपका 0.25 मार्क्स का निगेटिव मार्किंग भी रखा गया है। और यहाँ पे आपके जो एग्ज़ाम होंगे वो ओ एम आर बेस्ड होंगे। यहाँ पे भी बताया गया है ब्लू या फिर ब्लैक ब्लैक पेन से आप यहाँ पे पॉइंट कर सकते हो। हिंदी और इंग्लिश दोनों ही लैंग्वेज में आपके क्वेश्चन रहेंगे और यहाँ पे आपका जो क्वेश्चन रहेगा वो मल्टीपल चॉइस का रहेगा। एक नंबर के लिए एक क्वेश्चन यहाँ पे आपको बताया गया। उसके बाद यहाँ पे आपका टीयर टू होगा जो कि ड्राइविंग टेस्ट होगा, जिसमें कि जो कैंडिडेट अपने एमसीक्यू टाइप एग्जाम में जनरल कैटेगरी कैंडिडेट पचास परसेंट मार्क्स लाते हैं, यानी कि फिफ्टी मार्क्स लाते हैं, और जो रिजर्व कैटेगरी से कैंडिडेट आते हैं जो फोर्टी फाइव मार्क्स लाते हैं उनको यहाँ पे बुलाया जाएगा ड्राइविंग टेस्ट के लिए। आपका जो ड्राइविंग टेस्ट होगा वो सिर्फ और सिर्फ क्वालिफाइंग नेचर का होगा। यहाँ पे बस आपको क्वालिफाई करना होगा। ड्राइविंग टेस्ट जो आपका होगा वो रियल ट्रैफिक कंडीशन में कराया जाएगा, यानी कि हो सकता है आपको यहाँ पे रोड पे ले जाया जाए और रियल कंडीशन में यहाँ पे आपको ड्राइविंग टेस्ट देना हो, तो ये आपके रहेंगे ड्राइविंग टेस्ट में, यानी कि टीयर टू में। उसके बाद आपका आएगा टीयर थ्री जिसमें कि इंटरव्यू होगा। तो इंटरव्यू ऑलरेडी मैंने आपको बता दिया पंद्रह मार्क्स के होंगे। जो कैंडिडेट यहाँ पे ऑब्जेक्टिव टाइप एग्ज़ाम जो होगा उसमें क्वालिफाई कर जाएंगे और यहाँ पे ड्राइविंग टेस्ट में क्वालिफाई कर जाएंगे उनको बुलाया जाएगा इंटरव्यू के लिए। इंटरव्यू यहाँ पे आपका पंद्रह नंबर का होगा, जिसमें कि पाँच नंबर लाना ज़रूरी है अनरिजर्व कैटेगरी वालों के लिए, यानी कि जनरल कैटेगरी वालों के लिए, और रिजर्व कैटेगरी के लिए चार नंबर रखा गया है। तो ये आपका यहाँ पे Selection Process रहेगा, इस तरीके से यहाँ पे आपको सिलेक्ट किया जाएगा। तो यहाँ पे भी जो फाइनल मेरिट बनेगी वो आपके रिटन टेस्ट और यहाँ पे इंटरव्यू के बेसिस पे बनेगी। ड्राइविंग टेस्ट आपका सिर्फ और सिर्फ क्वालिफाइंग नेचर का रहेगा। उसके बाद यहाँ पे बात करें कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स की, तो यहाँ पे आप देख सकते हो आपका जो फॉर्म फिलअप है वो 7 फरवरी 2021 से स्टार्ट हो जाएगा और यहाँ पे जो इसमें अप्लाई करने का लास्ट डेट है वो 21 फरवरी 2020 रखा गया है। और यहाँ पे जो आपका एग्ज़ाम होगा उसकी डेट अभी नहीं बताई गई है। जो आपका ऑब्जेक्टिव टाइप टेस्ट होगा या फिर आपका ड्राइविंग टेस्ट होगा या फिर इंटरव्यू होगा, इसकी डेट अभी नहीं बताई गई है। बाद में आपको इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पे देखने को मिल जाएगा। बात करें यहाँ पे वैकेंसी और एजुकेशन क्वालिफिकेशन की, तो यहाँ पे आप देख सकते हो ए टू फाइव के लिए यानी कि ए फाइव ए के लिए यहाँ पे जो पोस्ट निकाली गई है वो प्यून की है और डार्क डार्क प्यून भी इसको बोल सकते हैं। यहाँ पे जो क्वालिफिकेशन है वो आपसे टेंथ मांगा गया है। अगर आपने टेंथ किया हुआ है या फिर इसके इक्विवेलेंट किसी भी बोर्ड से तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हो। और यहाँ पे ए फाइव बी के लिए जो पोस्ट है वो चौकीदार के लिए है। यहाँ पे भी आपका आपसे टेंथ ही मांगा गया है। और यहाँ पे सफाई कर्मचारी के लिए यानी कि ए फाइव सी में आप देख सकते हो सफाई कर्मचारी के लिए भी क्वालिफिकेशन टेंथ पास मांगा गया है। उसके बाद आता है नेक्स्ट पोस्ट कोड जो कि है ए सिक्स, जिसमें कि प्रोसेस सर्वर के लिए पोस्ट निकाली गई है। ये यहाँ पे पोस्ट नेम है आपका प्रोसेस। यहाँ पे जो आपसे क्वालिफिकेशन मांगा गया है वो टेंथ पास मांगा गया, अगर आपने टेंथ किया हुआ है या फिर इसके इक्विवेलेंट, साथ ही या फिर अगर आपने higher secondary with driving licence of L M V, साथ ही में आपके पास टू ईयर एक्सपीरियंस होना चाहिए अनब्लेमिश्ड, तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हो प्रोसेस सर्वर वैकेंसी के लिए। उसके बाद यहाँ पे बात करें अगर एज लिमिट की, तो यहाँ पे जो आपकी एज लिमिट होनी चाहिए वो 18 से 27 साल आपकी एज लिमिट होनी चाहिए। मिनिमम एज यहाँ पे 18 साल रखी गई, 18 साल से कम आपकी एज नहीं होनी चाहिए। और मैक्सिमम एज यहाँ पे 27 साल रखी गई, 27 साल से ज़्यादा आपकी एज नहीं होनी चाहिए। और जो इसकी कट ऑफ डेट है वो एक एक दो हज़ार इक्कीस से एक जनवरी 2021 तक आपकी जो डेट है वो काउंट की जाएगी। तो ये आपकी यहाँ पे एज लिमिट रखी गई। साथ ही जो रिजर्व कैटेगरी से कैंडिडेट आते हैं उनको यहाँ पे एज में रिलैक्सेशन भी देखने को मिल जाएगा। तो आप यहाँ पे चेक कर लेना कौन कौन से कैटेगरी में कितनी कितनी एज रिलैक्सेशन इसमें दी गई है। उसके बाद आप यहाँ पे वैकेंसी टेबल देख सकते हो, कौन पोस्ट के लिए कितनी कितनी वैकेंसी निकाली गई है कैटेगरी वाइज, और टोटल वैकेंसी भी यहाँ पे आपको दी गई है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो post code A five A के लिए टोटल दो सौ छिहत्तर पोस्ट है, प्यून के लिए यहाँ पे चार पोस्ट है टोटल, चौकीदार के लिए यहाँ पे टोटल तैंतीस पोस्ट है। उसके बाद यहाँ पे सफाई कर्मचारी के लिए टोटल तेईस पोस्ट है। और यहाँ पे प्रोसेस सर्वर के लिए टोटल यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे जो प्रोसेस सर्वर के लिए वैकेंसी वो टोटल इक्यासी पोस्ट यहाँ पे निकाली गई है। इसके बाद यहाँ पे अगर सैलरी की मैं बात करूँ तो पोस्ट कोड एट टू फाइव के लिए यहाँ पे जो आपको सैलरी मिलेगी वो लेवल थ्री के अकॉर्डिंग मिलेगी। और यहाँ पे पोस्ट कोड ए सिक्स के लिए जो सैलरी रहेगी वो लेवल फोर के अकॉर्डिंग आपको यहाँ पे सैलरी मिलने वाली है। तो ये थी आज की वीडियो, कंप्लीट वीडियो, जिसमें कि मैंने आपको बताया क्या इसका सिलेबस रहेगा, एग्जाम पैटर्न क्या रहेगा, Selection Process यहाँ पे क्या रहेगा। तो उम्मीद करती हूँ कि आज की ये वीडियो आप लोगों को हेल्पफुल लगी होगी। वीडियो हेल्पफुल लगी है तो इस वीडियो को एक लाइक जरूर से कर दीजिएगा। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन कॉल पर सेलेक्ट कर लीजिएगा ताकि ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो की नोटिफिकेशन आपको आगे भी मिलती रहे। जितना हो सके इस वीडियो को शेयर कीजिएगा अपने फ्रेंड्स के साथ, जो लोग भी इसमें अप्लाई करने के लिए एलिजिबल है वो इसमें अप्लाई कर पाए, तो उन लोगों के साथ इस वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा। मिलती हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.